Welcome to Varttikitchen. आज मैं लेके आई हूँ एक हेल्दी रेसिपी। इसके लिए मैंने 150 ग्राम होल ग्रीन मूंग को 4 से 5 घंटे के लिए भिगो के रख लिया था। अब हम इन भीगे हुए मूंग को एक ग्राइंडिंग जार में ले लेंगे। इसी के साथ हम इसमें 6 से 7 लहसुन की कली ऐड करेंगे, 2 से 3 हरी मिर्च ऐड करेंगे और एक आधे इंच का अदरक का टुकड़ा ऐड करके इसका एक स्मूथ बैटर रेडी कर लेंगे। बैटर रेडी है, अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे, एक घिसा हुआ गाजर ऐड करेंगे, एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने ग्राइंडिंग के टाइम भी इसमें पानी नहीं डाला था, इसलिए बैटर काफ़ी थिक है, तो हम इसमें अभी पानी थोड़ा ऐड करेंगे। अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीला बनाने के लिए बैटर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसके लिए एक तवे को गर्म करेंगे। इस पर थोड़ा ऑयल या घी डाल के इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तवा काफ़ी गर्म है, इसलिए हम इस पर थोड़ा से पानी छिड़क देंगे ताकि तवा का टेम्परेचर जो है वो थोड़ा लो हो जाए। अब हम इस पानी को अच्छे से पोंछ के सुखा लेंगे। अब एक कलछी बैटर लेके हम तवे पे हल्के हाथ से स्प्रेड कर देंगे। अब हम बैटर को सेट होने देंगे। जैसे बैटर थोड़ा सेट हो जाएगा, हम इसके कॉर्नर्स पे हाफ टी स्पून घी डालेंगे। इससे इसके कॉर्नर्स ईजिली निकल जाएंगे। अब एक स्पैचुला की हेल्प से हम इसके कॉर्नर्स को रिलीज करके इसे फ्लिप कर देंगे। इसे 2 से 3 बार हम फ्लिप करके दोनों साइड से अच्छे से सेकेंगे। दोनों ही साइड से चिले पे अच्छा कलर आने लगा है। अब हम इसे एक प्लेट पे निकाल के सर्व कर लेंगे। इसे सर्व करने के लिए हम सैलेड और अपने पसंद की किसी भी चटनी को ले लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।